Hi friends, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ arbi ki Sabzi, जो कि खाने में बिल्कुल मटन के जैसी लगती है और इसको बनाने में बहुत ज़्यादा तामझाम भी नहीं है। तो दोस्तों, इतनी मज़ेदार रेसिपी के लिए आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा और इसे अंत तक देखिएगा। वीडियो अगर पसंद आए तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी के लिए सबसे पहले हम मसाला रेडी कर लेते हैं। इसके लिए मैंने एक बोल ले लिया है और अब मैं इसमें एक टेबल स्पून साबुत धनिया, एक टेबल स्पून साबुत जीरा लिया है मैंने, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची और इसके अलावा मैंने आठ से दस काली मिर्च, दो हरी इलायची और तीन से चार लौंग भी ले लिया है। और फिर इसमें दो लाल मिर्च मैं डाल दे रही हूँ। और अब हम क्या करेंगे कि इसे हम भून लेंगे। इसको भूनने के लिए हम सिर्फ एक या डेढ़ मिनट मैंने इसे भूना है और वो भी बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। मसालों को बहुत ज़्यादा नहीं भूनिएगा और इसे इतना ही भूनना है कि इसमें क्रंच आ जाए। और फिर गैस की फ्लेम को हम ऑफ़ कर देंगे और फिर इसमें आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर मैं डाल दे रही हूँ। और सब्ज़ी जितनी बनानी है उसके हिसाब से ही मैंने यहाँ पर स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है और इसे भी हम मिक्स कर देंगे और फिर इसी में मसाले को हम थोड़ा सा ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद मसालों को हमने पीस लिया है। तो इस तरीके से सब्ज़ी बनाने से पहले आपको मसाला पहले रेडी कर लेना होगा। और अब यहाँ पर मैंने लगभग 400 ग्राम यहाँ पर अरबी लिया हुआ है। इसे एक सीटी आने तक मैंने उबाल लिया था। अरबी को ज़्यादा नहीं उबालना है, सिर्फ एक सीटी ही उबालना है। और अब इसे अरबी को हम सारी अरबी को छील लेते हैं। अरबी को छील लेने के बाद इसे हम गोल गोल काट लेंगे, जैसा कि मैं आपको स्क्रीन पर दिखा रही हूँ। आप अपने मनपसंद शेप कोई भी दे सकते हैं, लेकिन इस तरीके का शेप मुझे पसंद है तो मैंने ऐसा ही गोल कट किया हुआ है। और अब इस अरबी को काट लेने के बाद इसे हमें भूनना है। भूनने के लिए मैंने कढ़ाई को गैस पर रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें एक बड़ा चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है और फिर इस अरबी को इसमें हम डाल देंगे और हाई फ्लेम पर इसे हम चलाते हुए इसे भून लेंगे। और इसे तब तक भूनना है जब तक कि इसका कलर गोल्डन ना हो जाए। अरबी भूनते समय सिर्फ ये ध्यान दीजिएगा कि जो अरबी आप भून रहे हैं वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी हो और अरबी को ओवर कुक नहीं होना है, नहीं तो भूनने में और सब्जी बनाने में अरबी आपकी बिल्कुल सी गल जाएगी। तो बीच-बीच में चलाते हुए इसे फैला फैला कर हमने अरबी को गोल्डन कलर में भून लिया है। और जब अरबी का कलर हमारा गोल्डन हो जाएगा तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और फिर इसे हम मिक्सिंग बाउल में ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब जो मसाला मैंने रेडी किया हुआ था उस मसाले को इसमें हम डाल देते हैं और इसके साथ ही साथ मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप दही डाल दिया है। और ये जो दही है वो हल्की सी खट्टी रहेगी तो सब्जी थोड़ा सा और बेटर लगेगी और चटपटी लगेगी, क्योंकि arbi ki Sabzi में अक्सर लोग हल्का सा आमचूर पाउडर डालते हैं। तो यहाँ पर मैं आमचूर पाउडर का यूज़ नहीं कर रही हूँ, हल्की सी खट्टी दही का यूज़ कर रही हूँ। और फिर इन सारी चीज़ों को हम मिक्स करके इसे कवर करके रख देंगे।
तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने वापस से उसी कढ़ाई को रख दिया है गर्म होने के लिए। इसमें तीन बड़े चम्मच मैं सरसों का तेल डाल रही हूँ और फिर इसमें दो छोटे साइज़ के मैंने तेज पत्ता डाला है। और फिर इसके बाद मैं यहाँ पर एक छोटा चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ। अरवी में अजवाइन का तड़का बहुत ज़रूरी है फ्रेंड्स, तो आप इसमें अजवाइन का तड़का ज़रूर दीजिएगा। और इसके साथ ही साथ जैसे ही अजवाइन चिटकने लगेगा, मैं यहाँ पर दो छोटे साइज़ का प्याज था जिसे पतले पतले स्लाइसेस में मैंने कट किया हुआ था, उसे डाल दिया है। और फिर इसका कलर चेंज होने तक इसे हम भून लेंगे। और अभी मैं यहाँ पर एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन, जिसे मैंने इमाम दस्ते में कूट कर रखा हुआ था, अच्छे से ताज़ा कूटा हुआ अदरक लहसुन और अच्छा फ्लेवर देता है, तो मैंने यहाँ पर अदरक लहसुन कूट कर डाला है। और फिर इस अदरक लहसुन को भी प्याज के साथ थोड़ी देर तक हम भून लेंगे। तो आप देख सकते हैं प्याज का कलर भी गोल्डन हो गया है, अदरक लहसुन भी भुन गया है। तो मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज़ के टमाटर डाल दिए हैं, पके हुए टमाटर मैंने यूज़ किए हुए हैं, अच्छे गले हुए। थोड़ा सा नमक मैंने डाल दिया है। नमक मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है क्योंकि जब मैंने मसाला प्रिपेयर किया था तो उस समय सब्ज़ी के हिसाब से मैंने उसी समय नमक डाल दिया था। अभी मैं एक छोटा चम्मच देगी मिर्च डाल दे रही हूँ, इससे सब्ज़ी का कलर बहुत अच्छा आता है। और तीखेपन के लिए जो मैंने मिर्च डाली थी वो मसालों में ही मैंने डालकर भून कर पहले ही रेडी कर लिया था, तो इसलिए इस समय हम ज़्यादा मिर्च नहीं डालेंगे। और मसाला भी सब कुछ हमने पहले ही रेडी कर लिया था, तो अभी हमें कोई भी मसाले या नमक की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमें ज़रूरत है तो इसको अच्छे से भूनने की। तो अब इसको भूनने के लिए हम यहाँ पर दो चम्मच पानी डाल दे रहे हैं और फिर इसे मिक्स करके स्लो फ्लेम पर इसे हम कवर करके दो मिनट तक ऐसे ही पकाएंगे। इस प्रोसेस को मैंने दो बार किया है ताकि जो टमाटर और प्याज है वो अच्छे से भुन जाएं और टमाटर प्याज अच्छे से गल भी जाएं। तो अब आप देख सकते हैं दो बार मैंने यहाँ पर पानी डाल डाल कर इसे ढक कर पकाया है। इससे क्या हुआ है कि जो टमाटर हैं बहुत अच्छे से मैश हो गए हैं, प्याज भी गल गई है। तो अब खोल कर हम आधे मिनट तक इसे इस तरीके से स्पैचुला से मैश करते हुए भूनेंगे और चलाएंगे। और फिर जो अरवी मैंने मसाले लगा कर रखे थे उस अरवी को इसमें हम डाल देते हैं। और फिर ये टमाटर, प्याज और अरवी को हम हाई टू मीडियम फ्लेम पर थोड़ी देर तक भून लेंगे। इस अरवी को टमाटर और प्याज के साथ लगभग पाँच मिनट तक हमने चला चला कर भूना है। और अब हम ग्रेवी के लिए यहाँ पर पानी डाल दे रहे हैं। लगभग मैंने 200 सौ एम एल पानी डाला है। अगर आपको बहुत ही थिक चाहिए तो आप थोड़ा सा कम पानी डालिएगा।
लेकिन अभी मुझे इसमें थोड़ा सा ग्रेवी कम लग रहा है तो मैं थोड़ा सा पानी और डाल दे रही हूँ, क्योंकि अभी जब ये सब्ज़ी को मैं पकाऊंगी तो ये और थिक हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी और डाल दिया है और अब इसके साथ ही मैं थोड़ा सा कसूरी मेथी डाल दे रही हूँ। इसे हाथों से क्रश करके डालकर हम मिक्स कर देंगे और फिर इसे एक अच्छा सा मिक्स देंगे और फिर इसे पाँच मिनट तक स्लो फ्लेम पर इसे हम कवर करके पकाएंगे। तो अब पाँच मिनट हो गए हैं तो मैं कवर को हटा रही हूँ। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि ये सब्ज़ी हमारी बनकर बिल्कुल रेडी हो गई है। इसका देखने में टेक्सचर भी कितना अच्छा आया है और यकीन मानिए खाने में भी बहुत ही टेस्टी बनी थी। तो बस अब गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसे कम से कम पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही कवर करके रहने देंगे। पंद्रह मिनट के बाद इसे हम सर्व करेंगे ताकि इसकी ग्रेवी और थिक हो जाए। तो आप देख सकते हैं कि पंद्रह से बीस मिनट के बाद मैं इसे सर्व कर रही हूँ और ये जो ग्रेवी है ये कितनी थिक हो गई है।
तो।
फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा। तो फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ। Till then bye bye.